सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। जैसा कि आप लोगों को पता ही है, मेरा नाम है सुमन और मैं हूं आपकी हिंदी और योगा टीचर। प्यारे बच्चों, आज के वीडियो के मुख्य पॉइंट, सबसे पहली बात तो ये है कि आज शाम को आठ बजे से लेकर रात के नौ बजे तक मैं आ रही हूँ आप लोगों के साथ लाइव। तो अगर आपका कोई भी प्रश्न है तो आप मुझे लाइव सेशन में पूछ सकते हैं, चाहे कोई भी करियर गाइडेंस आप लेना चाहते हैं कोई भी कोर्स को लेके, तो आप मुझे पूछ सकते हैं, ठीक है। मैंने जैसा कि बताया है, पूछने के दो तरीके हैं, एक सुपर चैट का ऑप्शन यूज़ करके और आप जो हो कि कमेंट आ रहे हो उसमें पूछ के। सुपर चैट में आपको कुछ अमाउंट पे करनी पड़ेगी, बाकी जो कमेंट्स आते हैं वो उसमें कभी-कभी आपका क्वेश्चन छूट भी सकता है, ठीक है। दूसरा पॉइंट वीडियो का मुख्य ये है कि आ, जो अभी 12 सितंबर को C U E T B Ed entrance exam हुआ था, उसमें क्या-क्या क्वेश्चन पूछे गए थे सात सितंबर के मुकाबले, और जो 12 सितंबर का जो एग्ज़ाम था वो टफ था या वो ईजी था, ठीक है। इसके साथ साथ सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं ये बताऊंगी कि जिन बच्चों ने, जितनों भी बच्चों ने भी चाहे यूजी कोर्स के लिए चाहे पीजी कोर्स के लिए C U E T entrance exam दिया है, अब एग्ज़ाम देने के बाद और रिजल्ट आने के बाद आगे की जो उनकी प्रक्रिया होगी वो क्या होगी, यानी कि आपको क्या करना होगा, तो ये मैं डिटेल में आपको समझाऊंगी। तो जुड़े रहिए मेरे साथ इस वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक, ताकि आपको डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल जाए कि आपने अपने रिजल्ट के बाद आपको एक्चुअल में क्या करना है, ठीक है। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं अपना आज का वीडियो। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करके जाइएगा और लाइक शेयर शेयर करते रहिए। टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर लीजिए और Instagram पे भी मुझे फॉलो कर लीजिए। तो आइए बच्चों, सबसे पहले बात कर लेते हैं बारह सितंबर के C U E T P G Q P zero one code के बी एड एंट्रेंस एग्जाम के बारे में। तो जैसा कि मुझे बच्चों ने सूचित किया कि जो ये बारह तारीख को एग्ज़ाम हुआ था, ये एग्ज़ाम भी उतना ही टफ आया था जितना कि सात सितंबर के एग्ज़ाम का। इसके साथ साथ दूसरी चीज़ बच्चों ने वही कही कि इसमें Teaching Aptitude के क्वेश्चंस कुछ भी नहीं आए थे। हालांकि Teaching Aptitude का क्वेश्चंस आना चाहिए था, क्योंकि बीएड जो ये एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है और इसमें जो चाइल्ड डेवलपमेंट एंड साइकोलॉजी के जो क्वेश्चंस हैं जो पूछे जाते हैं, जो हर टीचिंग टेस्ट में पूछे जाते हैं, चाहे आप सी टेट का एग्ज़ाम दें या अपने लोकल स्टेट का कोई भी टेट एग्ज़ाम दे या कोई भी केंद्रीय विद्यालय नवोदय विद्यालय होते हैं, तो उन सब में जो Teaching Aptitude और चाइल्ड डेवलपमेंट एंड साइकोलॉजी के क्वेश्चंस होते हैं वो आते हैं। लेकिन ना तो सात सितंबर वाले में आए ना बारह सितंबर में आए, तो ये अपने आप में सबसे बड़ा प्रश्न होता है एनटीए के ऊपर, ठीक है। ये बच्चों ने मुझे बताया। इसके साथ साथ बच्चों ने ये बताया कि मैम जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस आए थे वो आए थे आपके जनरल स्टडीज़ से, यानी कि आर्ट, कल्चर और जैसे कि डांस इत्यादि और म्यूज़िक इत्यादि से संबंधित थे ना, इस प्रकार के क्वेश्चंस और जो बुक्स वगैरह है इस प्रकार के क्वेश्चंस करंट अफेयर्स में लिए गए थे। तो देख लीजिए बच्चे, बच्चों आप समझ लीजिए कि अभी तक कि हम टीचिंग का जो बीएड का जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम था उसको हम यही समझते थे कि भाई इसमें इसी से रिलेटेड क्वेश्चंस आएंगे। भाई सामान्य से बात है, जब आप इंजीनियरिंग का कोर्स करते हैं तो इंजीनियरिंग के रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं, डॉक्टरी में डॉक्टरी, तो टीचिंग के जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं उसमें टीचिंग से रिलेटेड आने चाहिए थे, पर नहीं आए। तो देख लेते हैं, सबसे पहले एक बार ज़ोरदार तालियां हो जाए अनु भंडारी जी के लिए, क्योंकि जिन्होंने मुझे सबसे पहले मैसेज करके बताया कि मैम क्या क्या क्वेश्चंस उसमें आए थे।
और उन्हीं क्वेश्चंस को मैं आपके लिए एक बार जल्दी से पढ़ लूँगी और आप सुन लीजिए कि क्या क्वेश्चंस आए थे। कुछ क्वेश्चंस रिपीट हुए थे, जैसे रस्किन बॉन्ड का क्वेश्चन रिपीट हुआ था और यूनिसेफ का क्वेश्चन रिपीट हुआ था और कुछ जो एजुकेशन डे है वो कब मनाया जाता है, इस प्रकार के क्वेश्चन आपके रिपीट हुए थे, ठीक है। तो पढ़ लेते हैं। बच्चों के हिसाब से पेपर बहुत टफ था, बहुत मुश्किल था और I don't know क्या होता है, let's see कि क्या क्या है, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन बच्चे ने, अ, अनु भंडारी जी ने बताया है कि डांस फॉर्म ऑफ उड़ीसा। तो डांस उड़ीसा के डिफरेंट डिफरेंट डांस फॉर्म होंगे, चार ऑप्शन दिए थे और उसमें से आपको चूज करना था। यूनिसेफ का एक क्वेश्चन था, यूनेस्को का भी एक क्वेश्चन था, बुक्स ऑफ रस्किन बॉन्ड थी और ये कहा गया था ज्ञानपीठ अवार्ड जो है वो 2018 में किसको मिला था, ठीक है। नाउ अगर इंग्लिश की बात करें तो, अ, एक्टिव एंड पैसिव होते हैं ना, और वो थे एंटोनियम एंड सिनोनिम्स थे, और फादर ऑफ ट्रिग्नोमेट्री कौन था उसके बारे में, अ, पूछा गया था। अ, डिस्कवरी ऑफ इंडिया के बारे में पूछा गया था, किसने लिखी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन था why national education day is celebration, यानी कि शिक्षा दिवस क्यों मनाया जाता है। योगा डे के बारे में था एक क्वेश्चन ट्वेंटी फर्स्ट जून, ये तो सभी को पता है। और, अ, कुछ वॉर्स दिए थे जैसे कि कोरियन वॉर, वियतनाम वॉर और डिसइंटीग्रेशन ऑफ यूएसएसआर, ट्रूमन डॉक्ट्राइन, तो इसके बारे में पूछा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है इम्पी-, अ, इम्पीचमेंट ऑफ प्रेसिडेंट, ठीक है। सार्क, सार्क से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था और पंडित शिवा शर्मा जो है वो कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं, तो ये इस प्रकार के क्वेश्चंस उन्होंने पूछे गए थे, ठीक है। बाकी who was the first queen of Ashoka, ये क्वेश्चन बच्चों ने मुझे दिए थे, ठीक है। तो बच्चों ये इस, इस तरीके देखिए जस्ट उन्होंने एक आइडिया दिया, तो आप देख लीजिए। बाकी इस भी वीडियो में सुनने के बाद भी अगर बच्चे, किसी बच्चे को कोई भी प्रश्न याद आता है तो वो भी अपने क-, क-, क्वेश्चंस को कमेंट कर सकते हैं, ये आगे आने वाले बच्चों को हेल्प करेगी, ठीक है। तो ये तो मैंने बता दिया बारह सितंबर के बीएड का जो भी Questions Paper आया था। अब इसके साथ साथ मैं ये कहना चाहती हूँ कि उन बच्चों के लिए मैं बहुत ही सॉरी फील कर रही हूँ जिनका कि एग्ज़ाम छूट गया, क्योंकि एनटीए वालों ने क्या किया कि पाँच से और सात शिफ्ट में भी एग्ज़ाम किया था, स्पेशली गर्ल्स के लिए जो कि नहीं दूर था उनका सेंटर और वो नहीं दे पाई, तो उनके लिए I am really really sorry, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ मैं और बोलना चाहूँगी बच्चों, मैंने university H N V Garhwal university से चेक करके पूछा था कि सर अगर रिजल्ट आ जाता तो आगे बच्चों को क्या करना है। तो ध्यान से सुन लीजिए, यूजी और पीजी वाले बच्चे, जैसे ही आपका जो रिजल्ट घोषित होता है उसके बाद आपने करना क्या। देखिए सबसे पहले सर लोगों ने बोला है कि आप रेगुलरली, अब हर बच्चा, अब मेरे यूट्यूब के भरोसे मत बैठिए, हर बच्चे को ये बोल दीजिए मैम कि जो एच एन वी गढ़वाल यूनिवर्सिटी की वेबसाइट है उसको डेली बेसिस पे विजिट करते रहिए। डेली बेसिस पे विजिट क्यों करना है? क्योंकि जैसे ही रिजल्ट घोषित होगा उनके तुरंत बाद स्कोर कार्ड जैसे उनको बच्चों को मिल जाएगा तो तुरंत यूनिवर्सिटी की पोर्टल में जो है वो अपडेट होना शुरू हो जाएगी। तो अपडेट किस प्रकार का होगा? अपडेट होगा सबसे पहले काउंसलिंग को लेके, ठीक है ना, कि कब काउंसलिंग होगी, कितने से कितने बच्चों को बुलाना है। तो जैसा कि आपको पता है कि जैसे यूजी कोर्स के बच्चों का किसी का 600 नंबर का था, बीएड वाले बच्चों का 400 नंबर का था। तो इस तरीके से काउंसलिंग होगी कि पहले जो बच्चे मेरिट में आएंगे जैसे उनको बुलाया जाएगा, फिर जो सेकंड मेरिट होगी, फिर थर्ड काउंसलिंग होगी। इस प्रकार से आपने रेगुलर अगर आप यूनिवर्सिटी की वेबसाइट विजिट करेंगे तभी आपको पता चल पाएगा, ठीक है। तो उसी में ही वो आपकी जो लिस्ट है वो उसमें डालते रहेंगे और आप लोगों ने चेक करते रहना, ठीक है। तो यानी कि मैं भी आप लोगों की मदद करूँगी, लेकिन बच्चों आप नहीं चेक करना, क्योंकि लिस्ट आपको जो डिटेल तभी मिल पाएगी जब आप अपना एप्लीकेशन नंबर उसमें डालेंगे और तभी वो आपको बता पाएगा कि इतने से इतने बच्चे जो जिन बच्चों के नंबर आए उन्होंने काउंसलिंग में कब आना है, ठीक है। तो ये एक चीज़ हो गई। दूसरी चीज़ जो यूनिवर्सिटी वालों ने बोला है कि जब काउंसलिंग होगी इसके साथ साथ जैसे कुछ डॉक्यूमेंट इत्यादि भी मिलेंगे, तो देखो सारे डॉक्यूमेंट आप अपने रेडी करके रखिए अभी से, अभी से, अभी से ही, ठीक है। तो हो सकता है कि डिपेंड करेगा कि कैसे यूनिवर्सिटी कर रही हो, सकता है कि डॉक्यूमेंट हमें वेबसाइट पे अपलोड करने, नहीं तो फिर होगा क्या कि एक सेट ऑफ कॉपी वेबसाइट पे भी अपलोड कर सकते हैं और दूसरा जो ओरिजिनल सेट होगा, जो मतलब कि दूसरा जो कॉपी हम उसको लेके जाएंगे वो भी आपने रेडी करके रखना है। तो आपका टेंथ ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट, जिनका ग्रेजुएशन है वो ग्रेजुएशन वाले, जिनका बीएड का है बीएड का, वो सारे इस तरीके से अपना रेडी करके रखेंगे। और जिनके कोई भी जैसे सर्टिफिकेट है, जैसे कि जाति प्रमाण पत्र या जिसका ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट या फिजिकली हैंडीकैप्ड बच्चे हैं, तो वो सारे के सारे उन्होंने बोला कि अभी से बच्चों को मैम बोल दीजिए कि अपने सारे डॉक्यूमेंट्स रेडी करके रखिए, क्योंकि देखिए आपने CUET entrance exam भरा होगा तो उसमें आपको कुछ ना कुछ छूट मिलेगी, तो वो चीज़ें आपकी तभी आपको बुलाया जाएगा उस हिसाब से जब आपके पूरे डॉक्यूमेंट रेडी रहेंगे। तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप काउंसलिंग में गए और आपके डॉक्यूमेंट रेडी नहीं है, ठीक है। तो अपने डॉक्यूमेंट सारे रेडी कर दीजिए बच्चों, बस आना दो तीन दिनों में मेरे ख्याल से रिजल्ट घोषित हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ बच्चों आपको करनी है, चाहे आप किसी भी यूनिवर्सिटी है, स्पेशली मैं तो H N V Garhwal university की बात कर रही हूँ जो कि उत्तराखंड में, वहाँ पे ये कहा गया है कि सबसे पहली चीज़ तो आप रेगुलर जो वेबसाइट है उसे विजिट करिए, अपना एनटीए का जो स्कोर कार्ड है उसे रेडी रखिए। इसके अतिरिक्त जो भी काउंसलिंग में से सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट है वो आपको सारे रेडी रखने हैं। इसके साथ साथ अपना आइडेंटिटी प्रूफ वगैरह सब कुछ लेके जाना होता है, ठीक है। तो ये थी बच्चों आपकी कुल मिला के जानकारी और सार अभी तक के जो भी आपका CUET entrance exam हुआ था। और इस वीडियो को सुनने के बाद और देखने के बाद भी कोई भी प्रश्न अगर आपका है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं और आज के शाम के लाइव सेशन में भी पूछ पूछ सकते हैं, ठीक है। तो बस बच्चों यही था वीडियो, और वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे मेरे कुछ नए अच्छे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए घर पे रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया तभी तो आगे बढ़ेगा इंडिया। जय हिंद, जय भारत। धन्यवाद बच्चों, जय हिंद।